Hello and welcome to Tele Express, your one-stop destination for all reality shows new. दोस्तों, इंडियन आइडिल सीजन तेरा का फिनाले धीरे धीरे नजदी का रहा है. लेकिन इंडियन आइडिल के फिनाले से पहले क्योंकि या आदिते नारायन ने देबोशमिता से बहुत बढ़ा वादा क्या हुआ और कौन सा वादा किया चलिए हम आपको बताएंगे इस रिपोर्ट में टेली एक्सप्रेस की. But before that, do not forget to like, share and subscribe टेली एक्सप्रेस. दोस्तो, इंडियन आइडिल सीजन 13 के होस्ट है आदेते नारायन. आदेते नारायन का बहुत पुराना रिष्टा है इंडियन आइडिल से. और ऐसे में, कुछ कंटेस्टेंस के साथ आदेते नारायन अपना रिष्टा भी जोड लेते हैं. और यही रिष्टा उन्होंने देवोश्मिता से भी जोड़ा. देवोश्मिता को वो अपनी बहन मानते हैं. तब ही तो हम आपको बता दें कि उन्होंने देवोश्मिता से बहुत बड़ा वादा किया है. जी हाँ, आदेते नारायन ने इंडियन आइडिल के मंच पर देवोश्मिता को अपनी बहन माना और उससे ये वादा करते में नजर आए वो कि वो देवोश्मिता से अपने इस रिष्टे को हमेशा निभाने वाले हैं. वो कभी भी देवोश्मिता से अपने रिष्टे को नहीं तोड़ेंगे. वो हर साल चाहेंगे कि देवोश्मिता उनके लिए राकी भेजे और अगर देबोशमिता ने राकी नहीं भेजी तो खुद आदित्य नारायन देबोशमिता से राकी बंदवाने कोलकत्ता पहुँच जाएंगे आदित्य नारायन ने देबोशमिता से ये भी वादा किया है कि वो देबोशमिता को इंडस्ट्री में काम दिलवाने में भी मदद करेंगे जिससे दिवोश मिता इंडस्ट्री में अपनी जगे बना सके और मुंबई में अपना एक छोटा सा आशियां भी बना सके मानना पड़ेगा दित्यनारायन को आप क्या कहेंगे हमें कमेंट्स में लिख कर बताई वीडियो को लाइक कर शेयर कर ना पूले